जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि दुखत घटना यहां रमेश राजभर जी के परिवार में घटित हुई जिसमें गुड़ी राजभर सहित पांच लोगों का दुखत दिहान्त आग लगने से हुई है मुखमंत्री जी को जैसे पता लगा हम लोगों को जैसे जानकारी हुई मुखमंत्री जी ने जो शोक संतप्त परिवार है जो पेडित परिवार है उनके परिजनों को आर्थिक मदद देने की भी बात कही और भी किसी भी प्रकार की सहायता की आवस्चत्ता है तो वो सब सहायता देने की भी बात मुखमंत्री जीने कही है कल हे उनका आदेश हुआ कि आप घटना स्थल पर जाएए वहां पेडित परिवार से मिलिए उनकी बात सुनिए उसी क्रम में आज मेरा यहां पर आना हुआ है अभी मेरी बात मुर्तिका के भाई से भी हुई है उनके अर्णे परिजनों से भी हुई है घटना काफी दुखद है हिर्दय ब्रदारक है छोटे बच्चों का भी इस दुखद दुरघटना में अन्थ हुआ है पूरा प्रशासन, सरकार हम सब लोग दुखी है और हर इस्थिती में पेड़ित परिवार के साथ सरकार खड़ी है अगर हमारी बातें हुई है पेड़ित परिवार से भी हुई है उनके परिजनों से भी हुई है परिवार जैसा चाहेगा जो चाहेगा और जिस प्रकार की चाहेगा उस प्रकार की जाच कराने के लिए सरकार तयार है प्रशासन तयार है अगर बिजकी लोगों के भी मुआवजे मिलेंगे अभी हम लोग परिवार के लोगों से भी संबाद करके अपने अस्तर पर इसकी पूरी जाच करके मुआवजा इसको मिलना चाहिए ये तैं करके चुकि एक परिवारिक विवाद भी आपसका है उन तमाम बातों को ध्यान में रखते हुए उसका भी फैसला करेंगे उसका भी पैसा सुरक्षित है उसको रखा गया है कभी कभी बिधिक राय लेने की आवेशकता पड़ती है तो बिधिक राय भी लेंगे और मुआवजा इसको मिलना चाहिए ये तैं करके प्रसासन फिर आगे की कारवाई शुलिष्चत करेंगे मंत्री जी इसमें आवास अगर रहा होता तो घटना नहीं हुए ये ऐसी कोई बड़ी ले बड़े फाइपिसटार होटोलों में भी आग लग जा रहे हैं मंत्री जी अब अब लगावी बचाना कहीं भी होती है घटना दुरघटना कहीं भी होती है घटना हुई दुरघटना हुई उससे हम सब लोग मरमाहत है गाउगर के लोग मरमाहत है प्रसासन के सामने सरकार के सामने हम लोगों के सामने सबसे बड़ी बात ये है कि परिवार जो पेडिता का है जिन लोगों की जाने गई है उनके ज तरह से पोचे कैसे उनके जखम पर मरहम लगाएं सरकार के सामने ये सवाल होता है और उस दिशा में मैं अपने मुखवंत्री जी का अभिनंदन करना चाहता हूं कि बड़े ही संबेदन सिलता के साथ उन्होंने घटना का सग्यान लिया है और परिवार को किसी भी प्रकार की क किसको दिया जाए अब हुआ चुकि अभी कुछ लोगों का काना आए कि परिवार आता था उसके पति आते थे जाते थे किसी कहने से खोड़ो होगा जो उनके भाई है उनके जो रिष्टेदार है उनसे हम लोग बात-बात करेंगे प्रसासन बात करेगा जाज करेगा सब बात-बात-बात-बात-बात-बात-बात-बात-बात-बात-बात-बात-बात-बात-बात-बात-बात-बात-बात-बात-बात-बात-बात-बात-बात-बात-बात-बात-बात-बात-बात-बात-बात-बात-बात-बात-बात-बात-बात-बात-बात-बात-बात-बात-